हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने IQ3 Android मॉइल फोन में आप जोए Quick Action सेटिंग को आपना यूज कैसे कर सकते हैं ठीक है और इक Quick Action सेटिंग जोए काम कैसे करेगी आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने व अगले पेज में आपको यह option मिलेगा Quick Action इस option के ठीक सामने आपको बटन दे रहा है इस बटन को आपको टैप करना है तो यह बटन आपका on हो जाएगा और आपको नीचे की साइड ने यह options आपको दिखाई दे रहे हैं इन में से आपको कोई भी एक option आपको select करना है ठीक है तो यहाँ पर देखें आप इसे flashlight पे select कर सकते है रिकॉर्ड पे, camera पे, facebook पे अगर आप open app पे select करेंगे तो इसके अंदर आपके mobile phone के सारे के सारे apps हैं तो इन में से भी आप कोई भी एक option आप select कर सकते हैं यानि कि एक app को आप select कर सकते हैं देखें मैं इसे calculator select कर लेता हूँ example के लिए तो यहाँ पर देखें blue tick mark इस open app के सामने लग जाएगा और नीचे calculator लिखा हुआ है तो यहाँ पर मैं इसे flashlight पे select कर लेता हूँ और यह देखें यहाँ पर से यह blue tick mark खड़ गया है यानि कि पूरे इस category में आप कोई भी एक option आप select कर सकते हैं तो यहाँ पर जब आपके mobile phone की screen off होगी ठीक है इस तरीकी से off होगी तो आपको करना क्या है कि आपके mobile phone का जो volume down बटन होता है जिससे आप अपने mobile phone की आवाज को कम करते हैं यह वाला बटन आपको दबा के रखना है ठीक है तो इससे क्या होता है हमारे phone की flashlight on हो जाती है ठीक है तो यह setting जो कु setting page में आपको सबसे उपर यह search icon select करना है और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना है quick action ठीक है इस तरीके से तो आपको नीचे की side में यह option शो हो जाएगा quick action इससे select करना है इससे क्या होता है आपका phone आपको directly setting page में लेकर आ जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भ वाइलफोन में